बहुत सारे बच्चों के ऐसे डाउट्स आ रहे थे कि भैया जोसा की काउंसलिंग आखिर कैसे होती है, I I Ts, N I Ts, G F T I, triple I Ts में आखिर हमें एडमिशन कैसे मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं josaa counselling के कंप्लीट प्रोसीजर के बारे में, यानी कि आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कैसे करना चाहिए, क्या-क्या इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, काउंसलिंग आखिर आखिर कब से हो रहा होगा, उसके अंदर का क्या प्रोसेस होता है, चॉइस फिलिंग के रिगार्डिंग अगर बात करें या फिर सारा कुछ, जिससे आपको बहुत ही आसानी के तरीके से यार ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, जिसके बाद आपको फिर से कोई अदर वीडियो जाकर देखकर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो यार मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपके रैंक पे जो भी बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिल जाएगा। तो हमारे चैनल पे बहुत सारी और भी काउंसलिंग की वीडियोज ऑलरेडी अपलोड हो रही हैं, आगे भी आपको आती रहेंगी, तो उसको भी आप जाके फॉलो करते रहिए, देखते रहिए। सबसे पहले अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो जोसा, जो कि यार आपका एक कंडक्टिंग बॉडी है, अगर मैं बात करूँ जोसा के फुल फॉर्म की तो ज्वाइंट सीट एलोकेशन अथॉरिटी, जो कि हमारा यार स्पेशली एक प्रोसेस होता है इस काउंसलिंग के थ्रू। अगर मैं बात करूँ तो इंडिया के अंदर अगर जैसे मैं देखूँ तो 23 आपके आई आई टीज़ हैं, साथ में अगर मैं बात करूँ तो थर्टी, अ, 31 आपके एन आई टीज़ हैं, साथ में आपको 26 अगर मैं बात करूँ तो ट्रिपल आई आई टीज़ एंड साथ में 30 आपके एट आपके जी एफ टी आईज हैं। तो इन सब में जो आपका एडमिशन होता है ये josaa counselling के थ्रू होता है। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले अगर बात करूँ तो जो भी बच्चे jee एडवांस का अगर कट ऑफ को क्लियर कर लेते हैं तो वो सारे के सारे बच्चे एलिजिबल हो जाते हैं आपके आई आई टीज़ को भी वहाँ पे चूज़ करने के लिए। ठीक है, देखो अब यहाँ पे बात आती है जो बच्चे jee main का एग्ज़ाम दिए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपके जो ऑप्शंस होते हैं, अगर चॉइस फिलिंग की बात करें तो वहाँ पे केवल और केवल आपको N I Ts, G F T I and triple I I Ts, ये केवल तीन ही कॉलेजेस सेलेक्ट करने को मिलेगा अगर आप jee एडवांस का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं किए हैं तो। ठीक है, अगर आप jee एडवांस का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको आई आई टीज़ का भी वहाँ पे ऑप्शन एंड जितने भी ब्रांचेज हैं आपको देखने को मिल जाएगा। अब I know कि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करने की सोच रहे होंगे, तो आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी ये है कि अभी फिजिक्स वाला अपना 4 साल फोर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहा है और इतने साल में उन्होंने दमदार सिलेक्शन दिए एंड कई सारे बच्चों के सपनों को पूरा करने के बाद आप सभी लोगों को बहुत ही भयंकर ऑफर दे रहे हैं। इस ऑफर की लास्ट डेट 31 है। जैसे कि अगर आप में से जो भी बच्चा jee की प्रिपरेशन करना चाह रहा है, आपको पता है jee में इतने ज़्यादा कंपटीशन बढ़ रहे हैं और हार्ड वर्क के साथ साथ डेडिकेशन के साथ साथ प्रॉपर स्ट्रेटेजी होना बहुत ज़रूरी है और इसके साथ साथ आपको प्रॉपर कोई गाइड करने वाला हो। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि jee की जो यहाँ पे batches हैं, जैसे कि Arjuna JEE 2.0 जो कि आपको 25 वाले एस्पिरेंट्स के लिए है, ये बैच केवल और केवल आपको चार हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिल जाता है। Lakshya JEE 2.0 2025 ये भी चार हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिल जाता है। प्रयास बैच है, ये भी आपको दो हज़ार अगर मैं बात करूँ हिंदी वाले जो batches हैं तो ये आपको चौबीस सौ निन्यानवे में मिल जाते हैं। अर्जुना हुआ, लक्ष्य हुआ, प्रयास JEE हिंदी बैच हुआ, ये भी आपको दो हज़ार चार सौ निन्यानवे में मिल जाता है। एंड इसके साथ अगर मैं आपको बताऊं तो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ साथ आपको लाइव रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिल जाते हैं एंड डीपीपी एंड आपको नोट्स, इसके साथ साथ डाउट सॉल्विंग सिस्टम भी मिल जाता है। बट अगर आपको और भी एक्स्ट्रा discount चाहिए तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ कर सकते हो SB150 के साथ साथ आपको अगर बुक्स वगैरह भी चाहिए तो आप PW का जो स्टोर है उसको चेकआउट करके वहाँ से आप बुक्स परचेज करके अपनी प्रिपरेशन को और भी अच्छा कर सकते हो फिजिक्स वाला के साथ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जल्दी से जाकर इस ऑफर को ग्रैब कर लीजिए। तो अभी मैं आपको बता रहा था स्पेशली कि आपको आखिर एडमिशन कैसे कैसे और कहाँ कहाँ मिल रहा होता है अगर आप jee main का एग्जाम क्वालिफाई करते हैं और अगर आप jee एडवांस का मिनिमम अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की मैं बात करूं तो आपका क्लास ट्वेल्व पास आउट होना मैंडेटरी हो जाता है। अगर आप इस साल बोर्ड एग्जाम दिए हो तो भी अपीयर कर लोगे। एंड जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है जोसा के लिए, सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आपका कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस इसमें नहीं लगता है, ठीक है। तो आपका जब रजिस्ट्रेशन की अगर बात करूँ तो jee एडवांस का जैसे रिजल्ट आएगा नाइन्थ को एंड टेंथ जून से आपका जोसा की जो टेंटेटिव डेट से रजिस्ट्रेशन वगैरह वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। अभी हालांकि फ़िलहाल में आपका कोई ऑफिशियल शेड्यूल नहीं आया है, बट जल्दी ही jee एडवांस के रिजल्ट आते आते आपका ऑफिशियल पूरा शेड्यूल सिक्स राउंड का रिलीज़ किया जाएगा, जिसमें आपके एक एक राउंड करके ऐसे ऐसे काउंसलिंग आपका होता जाएगा। सबसे पहले आपको करना क्या होता है, आपको पोर्टल पर जाना होगा। आगे भी आपको वीडियोज़ मिलता रहेगा तो उसके लिए लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आपको करना क्या होगा, आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। आपकी जो jee main के एप्लीकेशन नंबर होते हैं उसी के थ्रू आपको करना होता है, वही आपका लॉगिन क्रेडेंशियल हो जाता है। एंड उसके बाद फिर आपको अपना चॉइस फिलिंग करना होता है। रजिस्ट्रेशन जैसे कंप्लीट कर लेते हैं आपको चॉइस फिलिंग का मौका मिलता है। अब चॉइस फिलिंग एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, चाहे आप किसी भी काउंसलिंग में जाएं आपके बहुत ही अच्छे रैंक आए, बट अगर आप काउंसलिंग में चॉइस फिलिंग अच्छे से नहीं किए, बहुत ही अच्छे से स्ट्रेटेजी अपने दिमाग को यूज़ नहीं किए, तो आप हो सकता है जो आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज और डिजर्विंग कॉलेज मिल सकता था वो कॉलेज आप अपने हाथ से गवा बैठो, ठीक है। तो इसमें लेकिन यार डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि हम आपके साथ बिल्कुल हैं। और आप में से अगर किसी भी बच्चे को लग रहा है थोड़ा सा भी उसको कन्फ्यूजन है तो आप डेफिनेटली हमें मैसेज करके आप हमारी टीम को ज्वाइन कर सकते हो, पर्सनल काउंसलिंग को ज्वाइन कर सकते हो, जिससे आपके रैंक पे आपको जो भी बेस्ट से बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज है उसको दिलवाने में हमारी जो टीम है वो आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगी। साथ में मैं भी आपके साथ रहूँगा। तो डेफिनेटली आप इसके लिए मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो कि भैया I want to join your JoSAA counselling personal guidance support, and वहाँ पे आपको मैं डिटेल सेंड कर दूंगा। एंड उसके बाद आपको इनरोल करने के बाद आपको मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर और हमारे साथ जो और एसोसिएटेड लोग हैं उनका आपको मिल जाएगा। एंड फर्दर वो आपको गाइड कर देंगे, आपके जो भी क्वेरीज डाउट जो भी आ रहे हैं यार काउंसलिंग से रिलेटेड, कॉलेजेस से रिलेटेड, कैसे प्रेफरेंस बनाना चाहिए, सारा चीज़ आपको वहाँ पे वन स्टॉप सोल्यूशन मिल जाएगा, जिससे आप लोग का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा और आपको अपना जो पसंदीदा कॉलेज जो भी आप बेस्ट से बेस्ट डिजर्व करते होंगे आपके रैंक पे, वो आपको डेफिनेटली दिलवाने में हम पूरा अपना जान लगा देंगे, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए था जिनको लाइक थोड़ा बहुत भी कन्फ्यूजन है। भाई मैं तो हमेशा से कहता हूँ कि काउंसलिंग में मिस्टेक बिल्कुल मत करना, क्योंकि इससे तो एक तो यार आपके पेरेंट्स की हार्ड अर्न मनी तो जा ही रही है, साथ में आपका जो एफर्ट्स है, आपका टाइम है, एंड साथ में आपका जो एक साल दो साल आपने मेहनत किया है jee रैंक लाने में, तो कहीं ना कहीं वो भी आपका बर्बाद ही होगा अगर आपको बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज नहीं मिलेगा, बाद में आप रिग्रेट करोगे। तो इससे अच्छा है या थोड़े बहुत पैसे देकर आप अच्छे से अपना काउंसलिंग कराओ और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ अपना बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज पाओ, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब आगे जैसे कि मान लीजिए आपका चॉइस फिलिंग कंप्लीट हो जाता है एंड उसके बाद फिर आपका स्टार्ट होता है आपका सीट अलॉटमेंट। मान लीजिए अगर आपका जो भी रैंक है रिस्पेक्टिव जैसे आपने चॉइस फिलिंग किया एंड अगर आपको सीट अलॉट हो जाता है तो फिर आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं। यहाँ पे आपको पैंतीस हज़ार रुपये फीस देना होता है एंड जो अदर कैटेगरी के स्टूडेंट रहते हैं जैसे एस सी एस टी में उनको पंद्रह हज़ार रुपये पे करना होता है, जनरल अगर वाले बच्चे होते हैं तो उनको पैंतीस हज़ार, ठीक है। तो ये जो फीस होता है ये बेसिकली आगे चल के आपका, आपका जब एडमिशन लोगे कॉलेज में तो वहाँ पे आपका फ़ीस एडजस्ट कर लिया जाता है। फिलहाल में ये फ़ीस आपको जमा करना होता है, अदरवाइज़ क्या है कि आपकी सीट कैंसिल हो जाएगा, आप काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे। तो अगर आपको सीट मिली है तो आपको ये पे करना मैंडेटरी हो जाता है, अदरवाइज़ आप बाहर हो जाओगे। एंड इसके बाद फिर आपके पास ऑप्शन आता है फ्रीज, फ्लोट एंड विड्रॉल। मान लीजिए आपको जो सीट मिल गया आप उससे सेटिस्फाई हो गए, फर्स्ट प्रेफरेंस डाले थे, फर्स्ट प्रेफरेंस वाला ही आपको मिल गया, तो क्या करना है आपको फ्रीज कर देना। इसके बाद फिर आप आगे काउंसलिंग में आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, आप जिसमें कॉलेज में फ्रीज कर दिया उसी में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। तो दैट इज़ फ्रीज हो गया। अब फ्लोट क्या होता है? फ्लोट मतलब होता है ये कि यार आपने मान लो अगर आपको, अ, ट्वेंटी रैंक वाला कोई जो आपने प्रेफरेंस बनाया था कोई कॉलेज और ब्रांच आपको मिल गया, बट अगर आप फ्लोट करते हो तो क्या है कि नेक्स्ट राउंड में जो आगे आने वाले और भी राउंड्स हैं बचे हुए हैं, ठीक है, वहाँ भी क्या है कि आपके ऊपर बढ़ने की जो पॉसिबिलिटीज है, जैसे कि आपका ट्वेंटी रैंक अगर मिला है तो आपको हो सकता है अगर आपने अच्छे से चॉइस फिलिंग किया हो तो आपको एटीन रैंक वाला, टेंथ रैंक वाला, नाइन्थ रैंक वाला, ऐसे करके आपको ऊपर के कॉलेजेस मिलेंगे जो आपके पास ऑलरेडी मिल चुका है पहले राउंड में, या फिर आगे ऐसे आने वाले टाइम में भी जो लाइक सेकेंड थर्ड राउंड ऐसे होता रहेगा, तो आपको जिस भी राउंड में वो चीज़ें मिल चुका है वो तो आपके पास रिजर्व है, बट आपको आगे और भी ऊपर बढ़ने की पॉसिबिलिटीज रहेगा। तो मैंने बताया कि ये चीज़ें तभी हो पाएंगी जब आप प्रेफरेंस ऑर्डर अपना अच्छे से बनाए रहोगे, अदरवाइज़ क्या पता चला आपने ख़राब कॉलेज को ऊपर डाल दिया और अच्छे कॉलेज को नीचे, तो अच्छा कॉलेज आपको मिला हुआ था बट आपने फिर से वहाँ पे फ्लोट कर दिया, तो अब ऑब्वियस सी बात है अगर अच्छा कॉलेज आपको नीचे मिला है बट अगर आपको गंदा कॉलेज ऊपर प्रेफरेंस ऑर्डर में डाल दिया, हालांकि कॉलेज की मैं रैंकिंग की बात कर रहा हूँ, कॉलेज हर कोई अपना अच्छा ही होता है, तो क्या है कि यार आपको जो पहले बेटर कॉलेज मिला था, अब चूंकि जो ऊपर वाला कॉलेज था उसकी रैंक थोड़ी पीछे पे भी मिल जाती तो आपको आराम से मिल जाएगा। तो आपके पास अच्छा कॉलेज हाथ में होता हुआ बट आपको नॉलेज सही नहीं था तो आपको ख़राब कॉलेज मिल जाएगा। तो उसके बाद फिर आप बैकअप पीछे नहीं कर पाओगे, जो आपको कॉलेज एक बार पहले मिला था वो आपके हाथ से चला जाएगा। तो ये आपका प्रोसेस हो जाता है बेसिकली फ्लोट के अंदर। विड्रॉल का ऑप्शन मतलब ये होता है कि आप मान लो कोई सीट आपको मिल गई बट आप उससे सेटिस्फाइड नहीं हो यार, तो आप अपना सीट को विड्रॉ कर लो और आप काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे। तो ये बेसिकली जोसा का जो मेन काउंसलिंग होता है उसकी पूरी प्रोसीजर एंड पूरी आपकी प्रोसेस इस तरीके से कंडक्ट होता है। इसके बाद जब आपकी सीट्स बचती हैं तो आपका सी सेप राउंड होता है, जो कि बेसिकली दो राउंड होता है। तो वो आपका एक अलग प्रोसीजर होता है, उसमें भी बहुत सारे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा रैंक रैंक तक भी कॉलेजेस मिलते हैं, लेकिन वो काफ़ी रिस्की होता है और वो काफ़ी लेट में होता है। जब ये पूरी काउंसलिंग ख़त्म हो जाती है जोसा की, उसके बाद वो आपका स्टार्ट होता है। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप में से किसी भी को भी कोई भी दिक्कत आए तो बिल्कुल आपके लिए हम हमेशा रेडी हैं। इंस्टाग्राम पे जाइए, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, RITURAJ SINGH M Z P search करिए, फॉलो करिए, मैसेज करिए कि सर या फिर भैया जो भी आपको प्यारा लगे कि I want to join your josaa counselling, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं मेरे से कॉल पे कंसल्ट करने के लिए तो नीचे आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, आप जाकर उसको बुक कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपकी डिटेल मेरे पास आ जाएगी एंड आपको एक दो दिन के अंदर आपके गिवन रजिस्टर्ड नंबर पे कॉल मेरे द्वारा मिलेगा एंड आपको बता दिया जाएगा कि आपको कहाँ चांसेस आपके बन सकते हैं, आपको जाना चाहिए जोसा में या फिर अदर काउंसलिंग के लिए, या फिर जो भी काउंसलिंग से रिलेटेड आपके प्रॉब्लम है, सारे के सारे वो डाउट क्लियर हो जाएंगे वन टू वन मेरे साथ कॉल पे। So thank you so much for watching this video. जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए Students Buzz को टेलीग्राम पे भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जहाँ भी जो भी पहले अपडेट आएगा सबसे पहले आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है।